कहां से कमाता है, कहां से खाता है, किसके दम पर दिखाता है अमेरिका जैसे देश को आंख? जानिए इज़राइल की मुसीबत, ईरान की ताकत। इज़राइल या ईरान, कौन है सबसे ज्यादा ताकतवर, किसके पास है सबसे ज्यादा हथियार? ये सच्चाई जानकर आपका सर चकरा जाएगा। जहां चलता है इस्लामी कानून, जहां बड़े से बड़े फैसले पर मोहर लगाते हैं मौलाना, भारत के मुकाबले कौड़ियों से ज्यादा जिसका गिरा है पैसा, वो देश इतना ताकतवर कैसे है? ईरान एक ऐसा मुस्लिम बाहुल्य देश जहां दुनिया से ज्यादा धर्म के बारे में पढ़ाया जाता है, जहां बड़े से बड़े फैसले वहां के धर्मगुरु लेते हैं, जहां भारत के मुकाबले उसके पैसे कौड़ियों के भाव गिरे हुए हैं, जो इतना छोटा देश होने के बावजूद अमेरिका जैसे देश को आंख दिखाता है, जो इज़राइल के लिए खतरा बना हुआ है, उसकी असली ताकत क्या है, ये जानेंगे तो आपका सर घूम जाएगा। आज की इस रिपोर्ट में हम आपको ईरान और इज़राइल दोनों देशों के बारे में बताएंगे। इन देशों में सबसे ज्यादा ताकतवर कौन है, सबसे ज्यादा पैसा किसके पास है, कौन टेक्नोलॉजी के मामले में नंबर वन है, आखिर क्या है ईरान के पास जिसकी वजह से इज़राइल डरा हुआ है, वो कौन सी शक्ति है जो इज़राइल को इतना पावरफुल बनाती है, सब कुछ हम आपको बारीकी से रिपोर्ट में बताएंगे। इज़राइल फिलिस्तीन जंग में ईरान भी इंटरेस्ट ले रहा है। इजरायली सेना ने सोमवार को ईरान पर लेबनान इजराइल सीमा पर हिजबुल्लाह द्वारा हमले का आदेश देने का आरोप लगाया। आईडीएफ के प्रमुख सैन्य प्रवक्ता रियर एडमिरल डैनियल हगारी ने एक ब्रीफिंग में कहा, हिजबुल्लाह ने ईरानी निर्देश के तहत और उनके समर्थन से दक्षिण गाजा में हमारे युद्ध से ध्यान भटकाने के लिए कई गोलीबारी की। हालांकि ईरान लगातार इस बात से इनकार करता रहा है, लेकिन उसकी कथनी और करनी में काफी अंतर है। ऐसी खबरें कि फिलिस्तीन को ईरान का समर्थन है। ऐसा कहा जा सकता है कि वो युद्ध में आग में घी डालने का काम कर रहा है। ईरान के विदेश मंत्री हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान ने शनिवार को इज़राइल के लिए चेतावनी जारी करते हुए कहा कि गाजा पर हमला नहीं रोका तो हिजबुल्लाह नेतन्याहू के देश में भूकंप ला सकता है। वहीं supreme leader Ayatollah Ali Khamenei ने मंगलवार को एक टेलीविजन संबोधन में नरसंहार की प्रशंसा करते हुए कहा कि हम उन लोगों के हाथों को चूमते हैं जिन्होंने ज़ायोनी शासन पर हमले की योजना बनाई। इसकी संभावना कम है। इसके पास खोने के लिए बहुत कुछ है। इसके पीछे अभी भी अमेरिका और कतर पड़े हैं। जांच कर रहे हैं कि कहीं इज़राइल पर हमले में ईरान का हाथ तो नहीं है। अगर ऐसा हुआ तो उसे करीब छह बिलियन डॉलर का नुकसान उठाना पड़ सकता है। इसके अलावा विशेषज्ञों का मानना है कि ईरान कभी भी सीधे तौर पर युद्ध में भाग नहीं लेगा, लेकिन कई वर्षों से दोनों देशों के बीच शीत युद्ध चल रहा है। इज़राइल अप्रत्यक्ष रूप से ईरान को नुकसान पहुंचाने में लगा है। इसका सीधा मतलब है कि इज़राइल भी इस पर सामने से हमला नहीं कर सकता। ईरान की जनसंख्या इज़राइल से दस गुना अधिक है। भौगोलिक दृष्टि से ईरान इज़राइल की तुलना में काफी बड़ा है, इसलिए इसके युद्ध में लंबे समय तक टिके रहने की संभावना ज्यादा रहेगी। ईरान की कुल जनसंख्या अठहत्तर दशमलव नौ मिलियन, जबकि इज़राइल के पास साढ़े सात मिलियन लोग हैं। वहीं दोनों देशों की रक्षा बजट की बात करें तो ईरान का बजट नौ दशमलव दो बिलियन है, जबकि इज़राइल का बजट तेरह दशमलव पांच बिलियन का है। ईरान की लगभग एक हजार रणनीतिक मिसाइलें हैं। वहीं इज़राइल के पास इजरायली नौसेना के पास तीन डॉल्फिन, जर्मन निर्मित प्रकार दो सौ बारह संस्करण सामरिक पनडुब्बियां हैं, जिन्हें इज़राइल को तट से हमले करने का परमाणु ताकत बनाता है। कौन है ज्यादा ताकतवर? किसी वजह से ईरान इज़राइल में टकराव हुआ तो कौन बाजी मारेगा, कौन युद्ध में भारी पड़ेगा?
आइए जानते हैं दोनों देशों में कौन सबसे ज़्यादा ताकतवर है। जहाँ तक ईरान की बात है तो उसने अपनी आखिरी सबसे बड़ा युद्ध 1980 के दशक में इराक के साथ लड़ी थी। कई ईरानी टैंक और विमान रखरखाव और आधुनिकता के विभिन्न स्तरों के साथ पुरानी तकनीक का उपयोग करते हैं। वहीं इज़राइल की सेना पूरे क्षेत्र में सबसे अच्छी तरह से सुसज्जित और सबसे अच्छी तरह से प्रशिक्षित है। ईरान की सेनाओं में पाँच दशमलव सात पाँच लोग एक्टिव पर्सनल है, जबकि इज़राइल के पास मात्र एक दशमलव सात तीन लाख लोग, चार लाख से ज़्यादा का अंतर। जहाँ तक बात है रिज़र्व फोर्स की, तो यहाँ इज़राइल आगे है। उसके पास चार दशमलव छह पाँच लाख की रिजर्व फोर्स है, जबकि ईरान के पास साढ़े तीन लाख लोगों की। लेकिन ईरान के पास नब्बे हजार पैरामिलिट्री के जवान हैं, इज़राइल के पास मात्र आठ हजार। ईरान की तुलना में इज़राइल का रक्षा बजट बहुत ज्यादा है। ईरान का पिछला रक्षा बजट 555 करोड़ डॉलर का था, जबकि इज़राइल का 2430 करोड़ डॉलर का। हवाई ताकत की बात करें तो इज़राइल के पास 601 एयरक्राफ्ट हैं, जबकि ईरान के पास सिर्फ 541 ही। इज़राइल के पास 241 फाइटर एयरक्राफ्ट हैं, जबकि ईरान के पास मात्र एक सौ छियानवे जेट हैं। इज़राइल के पास 32 डेडिकेटेड अटैक एयरक्राफ्ट, वहीं ईरान के पास सिर्फ 23 हैं। ईरान के पास ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट छियासी हैं, जबकि इज़राइल के पास सिर्फ 15। इज़राइल के पास ट्रेनिंग देने वाले फाइटर जेट एक सौ तिरपन हैं, जबकि ईरान के पास मात्र चौरानवे। स्पेशल मिशन पूरा करने के लिए इज़राइल के पास 23 एयरक्राफ्ट हैं, जबकि ईरान के पास सिर्फ 9 ही हैं। इज़राइल और ईरान दोनों के पास 126 126 हेलीकॉप्टर हैं, लेकिन इज़राइल के पास इनमें से 48 हेलीकॉप्टर हैं। ईरान के पास सिर्फ 12 अटैक हेलीकॉप्टर हैं। टैंक्स की बात करें तो इज़राइल के पास मात्र 2200 टैंक्स हैं, जबकि ईरान के पास चार हजार इकहत्तर टैंक हैं। ईरान के पास उनहत्तर हजार छह सौ पचासी बख्तरबंद वाहन हैं, वहीं इज़राइल के पास छप्पन हजार दो सौ नब्बे आर्मर्ड व्हीकल मौजूद हैं। सेल्फ प्रोपेल्ड आर्टिलरी की बात करें तो इज़राइल इसमें आगे है, उसके पास साढ़े छह सौ आर्टिलरी है, जबकि ईरान के पास मात्र पाँच सौ अस्सी ही है। ईरान के पास खींच कर ले जाने वाली आर्टिलरी ज्यादा है, उसके पास 2050 टोड आर्टिलरी है, जबकि इज़राइल के पास 300 ही है। ईरान के पास एक हजार पचासी मोबाइल रॉकेट प्रोजेक्टर्स हैं, इज़राइल के पास कुल 300 मोबाइल रॉकेट प्रोजेक्टर्स हैं। अगर दोनों देशों की नौसेना की बात करें तो ईरान के पास कुल फ्लीट 101 है, जबकि इज़राइल के पास सड़सठ जहाज ही हैं। दोनों के पास एयरक्राफ्ट कैरियर नहीं है। ईरान के पास 19 पनडुब्बियां हैं, जबकि इज़राइल के पास 5 पनडुब्बियां हैं। ईरान के पास 7 फ्रिगेट्स हैं, इज़राइल के पास नहीं है। ईरान के पास 3 तो इज़राइल के पास 7 कार्वेट युद्धपोत हैं। इज़राइल के पास 45 पेट्रोल वेसल हैं, जबकि ईरान के पास सिर्फ 21 ही हैं। ईरान के पास एक माइन वारफेयर है, जबकि इज़राइल के पास एक भी नहीं है। ईरान के पास 319 एयरपोर्ट्स हैं, जबकि इज़राइल के पास सिर्फ 42। ईरान के पास 2.23 लाख किलोमीटर से ज्यादा लंबी सड़कें हैं, जबकि इज़राइल के पास मात्र 19,555 किलोमीटर लंबी सड़कें हैं। इज़राइल क्षेत्रफल के मामले में ईरान से बेहद छोटा है। ईरान सोलह दशमलव चार आठ लाख वर्ग किलोमीटर में फैला है, जबकि इज़राइल मात्र 20,770 वर्ग किलोमीटर में।
इज़राइल के साथ एक अच्छी चीज़ है कि उसकी सीमाएँ ज़्यादा देशों से साझा नहीं है। तटीय सीमा भी मात्र दो सौ तिहत्तर किलोमीटर की है, जबकि ईरान की 2440 किलोमीटर की। लेकिन ईरान के रिवोल्यूशनरी गार्ड्स, कुद्स फोर्स और नौसैनिक क्षमताएँ कहीं न कहीं इज़राइल और उसके सहयोगी देशों के लिए चिंता का विषय बने हुए हैं। हालाँकि दोनों देशों की सेनाओं के निकट भविष्य में सीधे आमना सामना की संभावना नहीं है, लेकिन अगर ऐसा हुआ भी तो टकराव में लंबी दूरी के विमान, वायु रक्षा हथियार, छोटे नौसैनिक जहाज़ और बैलिस्टिक मिसाइलें शामिल होंगी।